कनोज में पलायन कर घर लोटे कामगारों के लिए मनरेगा योजनावरदान साबित हो रही है जिले की जादतर ग्राम पंचातों में इस वक्त मनरेगा से खूब काम कराई जा रहे हैं सालमबाद घर लोटे कामगारों के चहरों पर गाउं में ही काम मिलने से एक अलग खुशी नजर आ रही है कन्योज के सदर ब्लॉक के बलार पुर ग्राम पंचात में पूरा गाउं लॉकडाउन के इस काल में भी काम करने में जुटा है मनरेगा से मिले काम में इनकी रोजी रोटी का संकर्त दूर किया ही इनके पस्त हो चुके होसलों को एक नई उडान भी दी मनरेगा में मजदूरी कर रहे इन कामगारों का कहना है कि कुछ दिन पहले तो समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करेंगे लेकिन सरकार नई है इसकीम शुरू कर हमें बहुत बड़ा सहरा दिया है मनरेगा में काम करने वालों में पलायन करने वाले मजदूरों के साथ वहकिसान भी काम करते नजर आए जिनकी फसल बिगड़े मौसम की बली चड़ चुकी है जिलादिकारी ने बताया कई प्रदस्तों से प्रवासी मजदूर आ रहे हैं उनके लिए रोजगार देने के लिए 425 ग्राम पंचायतों में प्रवासी मजदूर आ चुके हैं उनमें से 356 ग्राम पंचायतों में काम भी शुरू हो चुका है कि अगरी अच्छ लग जब जाति मुल रहा है तुझ आइ अच्छा करदी लिए हम जो है बहुत अच्छी जगार लग गया नरीगा करने लगे हैं उसमें जो है हमारा सीड़ाफिट हो रहा है अब हम जो है मजदूरी भूखे मर रहे थे खेती में कुछ और नहीं नहीं तो इसमें काम हो रहा है तो अच्छा लग रहा है यह पाले खेती बारी करते अब काम जेजे हर्दी मिच्प के मसालाग थो चल लो उनाए मेरी तजली बहुती बहुती है अब बड़ी आरा हूं तमाम प्रदेशों से प्रवासी मजदूर हैं यह जिले में आ रहे हैं क्योंकि अब वहां उनका काम बंद हो गया था यहां आए हैं तो आवसिक है कि यहां उनके लिए काम की बेवस्ता की जाए तो अभी तक हमारे यहां कुल लगवग चार तो पच्चीस गाओं बंद जायते ऐसी हैं जहां हमारे प्रवासी में दूर आ गए हैं उनमें से 356 गाओं बंद जायतों में हम लोगों ने नरेगा का काम सुरू करा दिया है अब तक हमारे कुल करीब 5,045 लोग काम पर लग गए हैं और 2,045 लोगों का हम लोगों ने जो बाहर चाएं हमकर ने जाब कारड बनवा दिया है और बहुत जल्दी हम प्रयास करेंगे कि हमारी सभी गाओं बच्चायतों में नरेगा का काम सुरू हो जाएगा और जो भी लोग आये हैं यह था सम्भव सब को किसी जाब से जोड़ा जाएगा